गुड मॉर्निंग बच्चों। लालबाग की यूट्यूब चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है। मैं Mrs.A. mishra आज आपको कक्षा 10 के रसायन विज्ञान लेसन 1 अम्ल क्षार व लवण के बारे में पढ़ाऊँगी। तो आज हम अम्ल क्षार व लवण का पार्ट 1 लेते हैं, जिसमें सबसे पहले मैं आपको पढ़ाऊँगी अम्ल। अम्ल क्या होते हैं? प्राचीन काल में अम्लों की पहचान उनके खट्टे स्वाद तथा लिटमस के प्रभाव से की जाती थी। यानी जिन चीजों में या जिन चीजों का स्वाद खट्टा होता था उनको हम अम्ल कहते थे। जैसे उस समय सिरका ही ऐसा अम्लीय पदार्थ था जिससे लोग परिचित थे। सिरका बहुत पुराना पदार्थ है जो खाने में यूज होता है। नींबू, इमली, सिरका का स्वाद खट्टा होता है। इनमें यह खट्टापन बच्चों क्रमशः साइट्रिक एसिड, टार्टरिक एसिड तथा एसिटिक एसिड की उपस्थिति के कारण होता है। सामान्यतः अम्ल खट्टे पदार्थों में पाए जाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि नींबू का अगर पूछा जाए कि नींबू में अम्लीय पदार्थ क्या है तो वो है साइट्रिक एसिड। इमली का खट्टापन कौन से अम्ल के कारण है? टार्टरिक एसिड। और सिरके का खट्टापन किसके कारण है? एसिटिक एसिड। तो हमारी परिभाषा पहली हो गई कि अम्ल खट्टे पदार्थों में पाए जाते हैं। एक वैज्ञानिक थे बच्चों आर्नियस, उन्होंने सन अठारह सौ चौरासी में आयनन सिद्धांत के आधार पर बताया था कि वे पदार्थ जो जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन H प्लस देते हैं तथा हाइड्रोजन आयन के अतिरिक्त और कोई धनायन नहीं देते हैं, अम्ल कहलाते हैं। जैसे हम लेते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। जब ये जलीय विलयन में घोला जाता है तो ये हाइड्रोजन आयन में टूट जाता है, क्योंकि इस पे प्लस का चार्ज है इसलिए ये हाइड्रोजन के धनायन बनाता है और कोई धनायन नहीं बनाता, और क्लोरीन को रिप्लेस करता है, रिमूव करता है। एच टू एस ओ फोर, इसी तरह सल्फ्यूरिक अम्ल, इसको जब ज-, इस जलीय विलयन में घोला जाता है तो ये हाइड्रोजन के धनायन देता है या आयन देता है, और आपने देखा है यहाँ पे H के दो अणु हैं इसलिए यहाँ टू एच हो जाएगा और ये एस ओ फोर रिलीज होगा। C S three C O H यानी एसिटिक एसिड भी जलीय विलयन में हाइड्रोजन के आयन देता है। इस प्रकार आप देखते हैं कि हाइड्रोजन आयन जलीय विलयन में घोलने पर सभी अम्ल रिलीज करते हैं। लेकिन एक बात ध्यान रखेंगे बच्चों कि जब हाइड्रोजन आयन या प्रोटॉन जलीय विलयन में घुलते हैं तो ये स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह पाते, ये जल के अणु के साथ संयोग कर लेते हैं यानी क्रिया करते हैं। एच आयन हाँ, पानी के अणुओं के साथ संयोग करके हाइड्रोनियम आयन H three O plus hydronium ion बनाते हैं, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन के तीन अणु हैं इसलिए इसे हम पढ़ेंगे हाइड्रोनियम आयन।
अतः हम कह सकते हैं कि अम्ल वे पदार्थ हैं जो जलीय विलयन में हाइड्रोनियम आयन देते हैं। जैसे और उदाहरण देखिए HCl इसने पानी के साथ क्रिया करी और हाइड्रोनियम आयन बनाया और क्लोरीन रिलीज़ हुई। इसी तरह HNO3 nitric अम्ल ने पानी के साथ क्रिया करी और हाइड्रोनियम आयन बनाया। इसी तरह ये सल्फ्यूरिक अम्ल का उदाहरण है बच्चों। उम्मीद है आपको ये लेसन समझ में आया होगा कि अम्ल क्या है। अम्ल वे पदार्थ हैं जो जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं, उसके अतिरिक्त कोई धनायन नहीं देते, अम्ल कहलाते हैं। और जलीय विलयन में जल के अणुओं के साथ संयोग करके हाइड्रोनियम आयन बनाते हैं। ये बच्चों मैंने नीचे आपका असाइनमेंट दिया हुआ है, इस टॉपिक से रिलेटेड ये क्वेश्चंस हैं, इनको आप अपनी कॉपी में करेंगे। और ये आज का काम था। नेक्स्ट टॉपिक में हम इसके आगे के बारे में पढ़ेंगे। Thank you बच्चों।